किसान साथियो नमस्कार आप सबका हार्दिक स्वागत हैं अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में किसान साथियो एक किसान भाई हैं उपेंदर परसंदा जो भाव नगर गुजरात के रहने वाले हैं आपने देखा होगा कि मैंने एक वीडियो बनाई थी काग जी निम्बू पर जिसका नमबर 166 है 166 उसमें मैंने बताया था कि 12 मासी काग जी निम्बू से लाखों की आमदनी का सच भाग दो उस पर जो उपेंदर परसंदा जी हैं उन्होंने एक कमेंट किया है कि त्यागी जी ये बात बिल्कुल सही थी कि मैंने दस बाई दस पर पोदे लगाए थे निम्बू गे और तीन साल के अंदर ही वो दोनों मिल गए हैं और अब मुझे आदे पोदे उखाडने पड़ रह या एक एक कील्बे में पोदे लगाने हैं तो मैं उनसे पूचता हूं कि आपको कितने पोदे चाईएए जब वह 400 और 425 बताते हैं तो मैं उन्हें बताता हूं कि नहीं आप 110 या 120 पोदे लगाएं और अगर बहुती अधिक लगाने हैं तो आप 200 से अधिक पोदै मत लगा अब मेरे इन तीन पूदों को देखिए यह पोधा देखिए यह निब्मों के जो यह दोनों आठ फिट पर है तो घाई वर्स में देखिए यह दोनों मिल गए तो अब ये कैसे इनकी बढ़वार होगी ये सोचना आपका विशे है ये जो दूरी है इन दो पोधों के बीच की दूरी ये 10 फिट है आप देखे धाई वर्स में इनकी कितनी ग्रोथ हो गई और आप देखेंगे कि मैंने एक निम्बू की कटिंग पर वीडियो बनाई थी जो खालिद भाई मेरे साथ खड़े हुए हैं उन्होंने इस पोधे की कटिंग की थी और आप अब देखिए कि ये पोधा कितना विश्तरत रूप ले चुका है आज दो बात बताऊंगा पहला है दूरी का तो किसान भाईयो कोई भी किसान भाई अगर निम्बू की बागवानी करना चाहते हैं तो बीस बाई बीस या बीस बाई अठारा से कम पर ने लगाएं अगर उन्हें बहुत ही अधिक पोधे लगाने हैं तो पंद्राय बाई पंद्राय से कम पर बिलकुल भी ने लगाएं लेकिन अगर बीस बाई बीस पर लगाएंगे तो अच्छा होगा और पांच साल में उनके पोधे लगबग मिलने लगेगे और अगर भरपूर फल लेना है तो पोधे का आकार बहुत बड़ा होना चाहिए जितना पोधा बड़ा होगा उतना ही आपको फाइदा होगा उतने ही अधिक फल आएगे ये बात पहली हुई दूरी के बीच मैंने बता दिया है निर्ने आपको लेना है मैं दूसरी बात बताने जा रहा हूँ आप ये देखिए ये मेरे पास दो पोधे हैं ये पोधा CCRI से आया हुआ है ये साइंस सर्वति का पोधा है इसको मैंने दूसरी थेली में लगाया है आप ये देखिए इसमें मैंने इसे कहीं भेजना था कुछ बाई मुझसे कह रहे कि त्यागी जी आप हमारे पास कूरियर से भेजी और हम कूरियर से पोधे ले ले लेगे चुकि उन्हें 400-500 पोधे नहीं चाहिए एक एक कड़ के लिए कुल 110 या 120 पोधे चाहिए तो मैंने इसको कोकोपीट में ट्रांसफर किया है ये पोधा है जो मेरा थाई लेमन है ये बीज से तयार है अब देखिए मैं इस पोधे को निकालता हूं और आप इसकी जड़ों को बड़े ध्यान से देखिए ये देखिए आपके सामने ये देखिए इसकी साइड से जड़े है यह बोजन वाली जड़े है जो दुद्यक जड़े कहती है और जो बीज से पुद्य कैसे बंता है उसमें यह प्रात्विक रूट होती है यह देखे कितनी बड़ी और एक ये दूसरी जड़े, ये दो जड़े ध्यान से देख लेजिए और इसके साथ-साथ ये दूत्तिक जड़े हैं, देखे कितनी अच्छे जड़े चल रही है अब आईए मैं दिखाता हूँ इस पोदे को जो मैंने गुट्टी का बनाया था जो हमारे गुरुप में हैं, एक योगेंदर सिंग जी उन्होंने मुझे कहा था कि त्यागी जी मुझे इसके पोदे बना कर दीजिए और ये लगबग सो पोदे मैंने बताई, ये देखे मैंने निकाल दिया है अब मैं इस पोदे की जड़े आपको दिखाऊंगा, आप ध्यान से देखते रहिए चुकि मैंने बनाए हैं, इसलिए इसमें आप इसको ध्यान से देखिए ये मैंने इसकी मिट्टी निकाल दी है, ये देखिए किसान साथियों, इसमें देखिए, आपके केवल आपको ये द्वित्यक जड़े मिलेगी जो भोजन वाली जड़े हैं, ये ही मिलेगी, और इन में से ही कुछ जड़े इसे सहायता करेगी रोकने में लेकिन इन में कोई भी मोटी जड़ नहीं है, ये देखिए, यहां से इसकी ये हमने गुट्टी काटी थी ये वाली और इससे उपर की तरफ सारी जड़े हैं, आप इसे ध्यान से देखिए, मैं उल्टा कर देता हूँ, ये देखिए इसमें कोई भी इस प्रकार की जड़ नहीं है, जैसी जड़ इसमें है ये वाली, आप देख लीजे, इसमें कोई भी जड़ नहीं है तो इसकी जड़े हैं, वो सिरफ आपके पोधे के समानानंतर ही फैलेगी, ये इस तरह से जाएगी कुछ जड़े थोड़ी मोटी हो जाएगी, जैसे ये वाली हैं, और बाकी जड़े नीचे की तरफ कोई भी प्रात्मिक जड़ नहीं है, ये देखिए इसलिए गुट्टी के पोधे, उन पोधों की बनानी चाहिए गुट्टी, जो पोधे बहुत अच्छी लब्मी उमर नहोजी इनकी इस पोधे की उमर और इस पोधे की उमर में लगबग दुगना अंतर होगा, ये पोधा 30 वर्स तक रहेगा और बहुत मजबूत खड़ा रहेगा, ये देखिए, ये जड़े जो हैं इसकी, और ये दुट्यक जड़े हैं, लेकिन इसमें जड़े देखिए काफी हैं, लेकिन ये सारी साइड में रहेंगी और आप अपना कोई भी गुट्टी का पोधा उखाड़ कर देखिए, तो उसमें इस परकार इनका जाला बना हुआ होगा और ये कभी भी जमीन में बहुत अच्छी तरह नहीं रूख पाएगा तो किसान साथियो, जो आज मैंने आपको दिखाया है, ये देखिए, फिर एक बार बता देता हूँ, ये इसकी प्रात्मिक जड़ है, यहां से देखिए, अच्छी तरह से जो बीज से बनता है, ये जड़ है, इसकी मुखे जड़ है, जो की पोधे को जमीन में अंदर रोकने में साहता करेगी, और ये जो दुट्यक जड़े हैं, ये इसके भोजन की है, लेकिन इसमें इतना जाला बन जाएगा, कि हम इसे काटते काटते भी परेसान रहेंगे, औ और पोधा बहुत तेज हवा से इधर उधर हो जाएगा, ये बात देखिए, कि ये पोधा बिल्कुल सीधा चलेगा, आप देखिए, ये मेरा पोधा, ये पोधा मैंने सितंबर में लगाया था, ये एनर सीसी सेवन का पोधा है, जो मैंने सीसी आराई से मंगाए हैं, और आ बग एक फिट तक मैंने साफ कर दिया, और देखिए, कितना अच्छा पोधा चल रहा है, उपर की तरफ चलेगा, ये बढ़ेगा सीधा, लेकिन आप इस पोधे को मेरे ध्यान से देखिए, कि ये नीचे से ही, आप देखिए इसको, कि नीचे से ही कितनी साखाई फूट आँगा, तो इसे सीधा करने में मुझे बहुत ही कठनाई होगी, और मुझे बार-बार इसकी कटिंग करनी पड़ेगी, और जब हम बार-बार अधिक कटिंग करते हैं, तो इसमें गोमोसिस आता है, इसमें कैंकर का रोग आता है, इसमें ट्रेस्चिया का रोग आता है, ज इसमें भी नीचे से ही ये गुट्टी वाले पोदों की विसेश्ता है चुकि एक साखा में से कई गुट्टी बनाते हैं देखे किस प्रकार ये है और ये नीचे ही नीचे फैलने लगा मुझे अब फिर इसकी कटिंग करनी पड़ेगी अगर आप मेरी वीडियो देखे जिसम आप लोगों को समझेने की कोशिश की है कि नीबू के पोदे कभी भी दस बाई दस बाई आठ आठ बाई पांच या सगन विधी से ने लगाए अगर आपको बहुत ही जादा लगता है आप पंदरा बाई पंदरा से कम बिलकूल ना लगाए यानि लाइन से लाइन के दूर कि बीसफीट और पोदे से पोदे की दूरी अठारा फिट किसान सातियों हमें आपको पोदे देने हैं के आपके पोदे अच्छे चले आपको अच्छी आमदनी हो हमें अपने पोदे अधिक बेचने पर नहीं ध्यान देना चाहिये जो की अधिकतर लोग करते हैं और किसान उनके जहासे में आ जाते हैं आईए मैं आपको कुछ पोधे वे भी दिखाऊंगा जिन में के मैंने पांच-पांच फिट फर लगाए थे और मैंने बीच में से दो-दो पोधे हटा दिये आज उनकी क्या श्थति है जो ढाई वर्ष के पोधे हैं आईए देखते हैं किसान साथियो ये दोनों पोधे भी जो बारामासी हैं जो गुट्टी वाले हैं में पोधे हैं और ये देखिए आप इसके तने से देखिए इस तने से इस तने की दूरी जब मैंने लगाये थे इनके बीच में दो पोधे और थे यहां पर यहां पर दो पोधे और थे जो मैंने हटा दिये इस समय इनकी दूरी पंद्रह फिट है आप देख लीजिए और सिरफ ये मैंने जो हाथ फैला रखा है अभी ढ़ाई वर्स के पोधों में केवल इतनी दूरी बची है जबकि अभी दो साल में और तीन साल में ये बिल्कुल मिल जाएंगे और पंद्रह फिट पर भी इनकी क्या हालत होती है आप सोच सकते है तो किसान साथियो आज मैंने आपको बताने की कोशिस करी के दूरी क्या है और उस पर जो किसान भाईयों की फीड बैक आई है उन्होंने अपना अनुबव साजा किया है वो बताया है आप ऐसी गलती करके अपना समय धन की बरबादी नह करें ऐसा ना हो कि अधिक आमदनी के चक्कर में आपको बहुत सारा नुकसान हो जाए इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ धन्यवाद, नमस्कार, जैहिंद, जैभारत, वंदे मातरम